जय हिंद दोस्तों, आज हम एक नई सूचना लेकर के आपके समक्ष उपस्थित हैं जो कि FCI यानी Food corporation of India से जुड़ा हुआ है। जोन वाइज recruitment निकली है मैनेजमेंट ट्रेनीज की, मैनेजर्स की इन FCI. सो इसके बारे में थोड़ा सा विस्तार से जानते हैं कि जोन वाइज, याद रखिए कि जोन वाइज जो vacancy है वह इस तरह से है। मैनेजर जनरल पोस्ट ए को पोस्ट कोड ए दे रखी है, जिसके लिए पे स्केल जो है वह फोर्टी थाउजेंड से लेके one lakh forty thousand and maximum age limit जो फर्स्ट अगस्त टू थाउजेंड ट्वेंटी टू को ट्वेंटी एट ईयर्स होना चाहिए। कैटेगरी वाइज vacancy दे रखी है, ओबीसी के लिए एक दे रखी है। इस तरह से आप देख लेंगे manager depot, manager movement, manager accounts, manager technical, manager civil engineering, manager electrical mechanical engineering, manager Hindi. इस तरह से कुल पदों की संख्या थर्टी एट है। और अगर साउथ जोन की बात करें तो साउथ जोन में भी इसी तरह से vacancy डिफरेंट पद के लिए है। अब देखें इसमें west zone, south zone respectively जो है ना, आप देखें ईस्ट जोन सबके हिसाब से vacancy दे रखी है और नॉर्थ ईस्ट जोन की भी vacancy साथ में देखें इस तरह से कुल एटीन इधर। और टोटल अगर vacancy की बात करें तो कितना vacancy है टोटल, ये देख लें आप कि one hundred thirteen, one hundred thirteen total vacancy है। अब इसमें कुछ और विशेष जानकारी आपको ध्यान रखनी है कि इसके लिए क्वालिफिकेशन क्या है, क्वालिफिकेशन क्या है और experience as on first of August two thousand twenty two क्या होना चाहिए। तो पहला है मैनेजर जनरल के लिए, जो कि पोस्ट कोड ए है, ग्रेजुएट डिग्री चाहिए और its equivalent from recognised university with minimum sixty percent marks. अच्छा, या नहीं तो सी ए या आई सी डब्ल्यू ए या सी एस किया हो। In case of S T S S C S T and P W B D candidates the minimum percentage of marks shall be fifty five instead of sixty percent. याद रखिए सिक्सटी परसेंट के बजाय फिफ्टी फाइव परसेंट रिक्वायरमेंट है उसकी S C S T and P W D category के लिए, याद रखिएगा। इसी तरह रिस्पेक्टिव सब पोस्ट के लिए जो आप एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है इसको भी आप एक बार पढ़ लें ताकि आप समझ पाएँ कि आप एलिजिबल हैं या नहीं है। चलिए आगे और विस्तार से समझते हैं कि आखिर क्या। देखिए एक और इम्पोर्टेंट बात है कि नोट करके दे रखा है, candidate can apply in any one zone only. आप किसी भी जोन में एक ही जोन में अप्लाई कर सकते हैं, आइदर नॉर्थ जोन और साउथ जोन और ईस्ट जोन या वेस्ट जोन या north east zone as per the vacancy. एक candidate can apply for any one of the post, किसी एक जोन में या किसी एक ही पद के लिए ही अप्लाई कर सकते हैं, opted zone only. Opted A B C D E F G H code है, post code in the opted zone only. किसी खास जोन में आप किसी एक पद के लिए एलिजिबल हैं तो आप उसको अप्लाई करें। The mode of application is online only, याद रखिएगा ये जो एप्लीकेशन का जो मोड है वो ऑनलाइन है। The prescribed qualification, experience, age limit shall be recon as on first of August 2022। यानी सारी क्वालिफिकेशन जो है वह 1 अगस्त 2022 तक पूरी होनी चाहिए। Upper age limit in case of departmental candidate, अगर आप डिपार्टमेंटल कैंडिडेट हैं तो आपको 50 ईयर्स तक रिलैक्सेशन मिल सकता है। अगला, the selected candidates belonging to EWS category will have to submit valid certificate issuing, issuing, issued during the financial year 2022 and 23। अगर आप EWS category का बेनिफिट लेना चाहते हैं तो वह 1 अप्रैल 2022 से 31/3/2023 इस सेशन का उसके पास सर्टिफिकेट अवेलेबल होना चाहिए। अच्छा, सबसे महत्वपूर्ण बात, सिलेक्शन प्रोसेस क्या है? Selection process manager, general depot, movement, accounts, technical, civil engineering, electrical, mechanical engineering, जो भी है, the selection process will be consist in the online test, interview and training. Online test होगा। मैनेजर हिंदी के लिए जो है selection will be consisting of online test and interview, उसके लिए ट्रेनिंग नहीं दिया हुआ है। ऑनलाइन टेस्ट जो है वो दो फेज में होगा, phase 1 and phase 2। The online test of phase 1 shall be common irrespective of the post, यानी पहला जो फेज, फेज फर्स्ट है वह सभी पदों के लिए समान रहेगा। The test structure for the phase 1 online test is as follow. इसका इस तरह से रहेगा कि सब्जेक्ट क्या क्या रहेंगे। इंग्लिश लैंग्वेज रहेगा, 25 क्वेश्चंस रहेंगे, रीजनिंग रहेगी 25 मार्क्स के, 25 क्वेश्चंस भी रहेंगे, numerical ability I mean mathematics रहेगा 25 मार्क्स के, और जनरल स्टडीज़ जो कंप्राइजिंग हिस्ट्री जो ट्रेडिशनल क्वेश्चन होता है यह 25 क्वेश्चन, कुल मिलाकर के 100 क्वेश्चन रहेंगे 100 मार्क्स के लिए। टाइम लिमिट 60 मिनट्स होगा। Nature of the question will be such that they do not require specialised study of any discipline, यानी इसका जो पेपर का जो लेवल होगा वह बहुत हाई नहीं रहेगा, लेकिन नॉर्मल जो तैयारी करते हैं उन लोगों के लिए ठीक रहे, जो सबके लिए कॉमन है इसलिए। द नोट, सबसे इंपॉर्टेंट बात और ध्यान रखिए, the phase 1 of the online test, test will be objective type, यानी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होगा। Each question will carry 1 marks, for each wrong answer there will be negative marking of 1/4। सबसे ही महत्वपूर्ण बात यही है कि 1/4 निगेटिव मार्किंग है, so please keep in mind. अगर आपको नहीं आता है तो आप छोड़ दें उसको, अदरवाइज रिस्क लेना अच्छा नहीं होता है। तो लेफ्ट ब्लैंक अगर छोड़ देते तो उसमें कोई मार्क्स कटेंगे नहीं। अच्छा, सेकेंड वन ध्यान रखिए कि फेज़ 2 जो है वह अलग अलग पदों के लिए अलग अलग पेपर 1, देखिए यहाँ पर मैनेजर अलग अलग दे रखा है, इसको एक बार ज़रूर बखूबी पढ़ लीजिएगा। पेपर 1 के लिए, पेपर 1 एंड 2 के लिए, पेपर 1 एंड 4, इस तरह से आप देख लेंगे इसके पेपर 2 में क्या आएगा और किस पद के लिए कितना है। पेपर ध्यान देना है कि note, paper first is common for the post A B C D E F and G, post code जो दे रखा है उसके लिए। एंड पेपर 2 जो है only test paper, test for paper, paper first and second and paper third and paper fourth shall be held in single sitting, यह सब एक ही सीटिंग में होगा। Pattern of papers of phase 2 only online test shall be as follows. पहला पेपर 1 जो होगा 120 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होंगे, हर क्वेश्चन 1 नंबर का होगा, यानी कुल 120 नंबर के होंगे। टाइम 90 मिनट्स का होगा, इसमें कोई निगेटिव मार्किंग नहीं होगा। पोस्ट स्पेसिफिक पेपर सेकेंड होगा जो 60 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होंगे, हर क्वेश्चन 2 नंबर का होगा, यानी 120 नंबर का होगा, इसके लिए टाइम लिमिट 60 मिनट्स होगा।
पेपर थर्ड जो है 120 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होंगे। मैक्सिमम मार्क्स इसका वन वन का है, इसलिए 120 मार्क्स होगा, 90 मिनट्स टाइम रहेगा। यह मैनेजर हिंदी और पोस्ट कोड एच के लिए है। पेपर फोर जो है only for the post of manager Hindi and post code H, इसके लिए पेपर फर्स्ट जो है उसमें देखिए पैसेज होगा, translation from Hindi to English, passage from translation English to Hindi, एक एसे होगा, एक राइटिंग प्रेसी राइटिंग होता है, और each question carry thirty marks and total marks will be one hundred twenty, ninety minutes का यह भी होगा। कुल मिला के था पेपर का स्ट्रक्चर कैसा रहेगा। अच्छा, पेपर फर्स्ट जो 90 मार्क्स का, 90 मिनट्स का है, 120 मार्क्स का, वह क्या है, किसके लिए, manager, post of manager general depot, इस तरह से उसके लिए है। इंग्लिश लैंग्वेज का 25 क्वेश्चंस और 25 मार्क्स के हैं, इस तरह से याद रखें इस चीज़ों को। कुल मिलाकर के आप देखें ये सब जो पेपर का पैटर्न है इसको एक बखूबी देख लीजिएगा कि आखिरकार हम किस तरह से तैयारी, सिलेबस दे रखा है हर डिफरेंस डिफरेंट पद के लिए जो क्या क्या आएगा पेपर में उसके सिलेबस भी हम इसको देख रहे हैं। इस सिलेबस को आप ज़रूर देखें इसको कि किस पद के लिए कौन सी जानकारी होनी चाहिए आपको। अच्छा, सबसे इंपॉर्टेंट बात एक और, पेपर फर्स्ट जो है page phase one online will not be recount for final merit list. Paper first जो है वह माई फाइनल मेरिट लिस्ट में काउंट नहीं होगा। The candidates fifteen times the number of vacancies advertise shall be called for phase second, यानी जितने वैकेंसी हैं उसका फिफ्टीन टाइम्स वह वह कॉल किया जाएगा सेकेंड स्टेज फेज टू के लिए। Merit of online test of post A B C will be decided on the basis of marks secured by the candidates in paper first of the phase second. यानी फेज सेकेंड का जो पेपर फर्स्ट है उसके आधार पर मेरिट लिस्ट तैयार की जाएगी। For the post of D E F and G, merit list of online test will be decided on the basis of combined marks secured by the candidates in paper one and post specific paper of second of phase two. Phase two का पेपर वन और पेपर टू जो है बहुत डिसाइडिंग फैक्टर करेगा, यानी डिसीजन मेकिंग होगा, उसके आधार पर मेरिट लिस्ट बनेगी। Merit list of online test for the post of code H will be decided on the basis of combined marks secured by the candidates in both paper third and fourth. इस तरह से इसको समझ लीजिए एक बार, आखिरकार आप पेपर जो देंगे तो उसमें किस तरह से आपका नाम शॉर्टलिस्ट हो सके, इस बात को ध्यान रखेंगे। चलिए और बहुत सारी बातें हैं, इसको एक बार ज़रूर देख लीजिएगा और जितना भी हो सके इस डिटेल्स नोटिफिकेशन को ज़रूर पढ़ेंगे। अच्छा, अब एक और महत्वपूर्ण बात है कि state wise list of examination centre phase one के लिए जो है सेंटर किधर होगा, ऐसे आप स्टेट का नाम दे रखा है, आप इसको देख लीजिएगा सेंटर कहाँ कहाँ हो सकता है। State wise list of examination centre for phase two यह भी दे रखा है, आप इसको भी देख लीजिएगा कि अगर आप भरते हैं जिस स्टेट से हैं, कंसर्न स्टेट, तो उसकी वैकेंसी सॉरी सेंटर कहाँ होगा। जोन वाइज अगर देखें तो नॉर्थ जोन में कौन कौन सी जगह आते हैं, साउथ जोन में कौन कौन से आता है, ईस्ट जोन में क्या आता है, वेस्ट जोन में क्या आता है और नॉर्थ ईस्ट जोन में क्या आता है। इस तरह से आप अपने हिसाब से इसको सेलेक्ट करके ही फिल करें, क्योंकि आपको देखना था कि एक आदमी एक ही जगह भर सकता है। Candidate except as specified above apply.
For the post any one of the any one within the zone are required to submit application fee of rupees eight hundred. आठ सौ रुपये उसको फ़ी के रूप में जमा करना है, याद रखिए। और एक बात और भी है, procedure for applying online, detail guidelines है, इसको एक बार पढ़ लीजिएगा। एप्लीकेशन रजिस्ट्रेशन करना है, पेमेंट ऑफ फी करना है, डॉक्यूमेंट स्कैन एंड अपलोड करना है। Candidates can apply online only from twenty seventh of August ten A M. शुरुआत कीजिए, भारतीय समय दस बजे से शुरू होगा सत्ताईस तारीख से, एंड ट्वेंटी सिक्स सितंबर 2022 चार बजे शाम तक। And no other mode of application will be accepted. इस तरह से याद रखिए, कोई भी और दूसरा मोड जो है स्वीकार नहीं किया जाएगा। एप्लीकेशन फ़ी जो नॉन रिफंडेबल होगा, पेमेंट ऑनलाइन सत्ताईस से लेकर के छब्बीस सितंबर, सत्ताईस अगस्त 2022 से लेकर के छब्बीस सितंबर 2022 तक होगा। अच्छा, एक और जी आज एप्लीकेशन रजिस्ट्रेशन जो है, candidates to go to the F C I website H T T P slash F C I dot G O V dot in click करना है। ऑनलाइन अप्लाई पर जो भी है स्क्रीन देखिए, उसके अकॉर्डिंग ऑनलाइन फॉर्म सबमिट करने हैं। यानी कुल मिला के फाइनल यही हुआ कि आपको ऑनलाइन फॉर्म भरना है, समय रहते पेमेंट भी करनी है उसकी। टेंटेटिव शेड्यूल देख लीजिए आप, सत्ताईस से लेकर के सत्ताईस अगस्त से 2022 तक और 26 सितंबर 2022 तक इसका लास्ट डेट है। Ten days availability of call letter on the website और डाउनलोड दस दिन पहले, ten days prior to announce date of examination, examination से दस दिन पहले आपके एडमिट कार्ड डाउनलोड होने शुरू हो जाएंगे। अच्छा, इसका एग्जामिनेशन का टेंटेटिव शेड्यूल भी दे रखा है कि मंथ ऑफ दिसंबर 2022 में अब संभावना है कि दिसंबर तक इसका पेपर भी हो जाएगा, इसलिए इस चीज़ को आप हल्के में नहीं लीजिएगा, इसकी तैयारी शुरू से कर दें। Thank you so much. मोटी मोटी जानकारी इतनी थी। Thank you so much, please keep.